नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Hindi Knowledge show में। तो दोस्तों, बहुत ही बड़ी खबर निकलकर सामने आई है। ईरान के अंदर इजराइल और अमेरिका ने मिलकर बहुत बड़ी हमले को अंजाम दिया है, बहुत बड़ी कार्रवाई की गई है। और यह कार्रवाई ना तो लड़ाकू विमानों से की गई, ना ही हेलीकॉप्टरों से की गई। इसमें इस्तेमाल किए गए हैं इजरायली कमांडो और इजरायली एजेंट। इन्होंने ही मिलकर इसको अंजाम दे दिया है। और मैं आपको बताऊंगा कि इसमें कौन कौन से टारगेट हिट किए गए हैं, कितना नुकसान पहुंचाया गया है ईरान को, क्योंकि एक से ज़्यादा टारगेट थे। और सबसे अचंभित करने वाली बात तो ये है कि इस कार्रवाई को खुलेआम सड़कों पर अंजाम दिया गया है। जी हाँ, और जो टारगेट था ना, उसके चारों तरफ हर समय ईरानी एजेंट और ईरानी सेना के जवानों का पहरा था। उसके बावजूद कैसे मार गिराया, सब कुछ मैं आपको बताऊंगा। और साथ ही ये भी बताऊंगा कि क्यों ये अमेरिका के लिए बहुत बड़ा दिन है, क्योंकि अमेरिका के आज से 22 साल पहले करीबन 250 आदमियों को इसी व्यक्ति ने मार गिराया था, जिससे बदला ये लिया गया है। तो सब कुछ मैं आपको बताऊंगा, मेरे साथ आप सुनने तक बने रहिएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू कर लेते हैं। तो दोस्तों, 9 अगस्त सन उन्नीस सौ अट्ठानवे केन्या और तंजानिया में अमेरिकी दूतावासों पर बहुत ही बड़ा हमला किया गया था। और ये इतना बड़ा हमला था कि एक बार में 224 अमेरिकी नागरिक मारे गए थे। इसके अलावा जो वहां के लोकल लोग थे वो तो अलग ही जोड़ लो आप, यानी कि काफी मैसिव हमला था। और इस हमले का जो मास्टरमाइंड था वो था अबू मोहम्मद अल मसरी। और ये आज की तारीख में भी अलकायदा का नंबर टू कमांडर था, यानी कि सबसे टॉप एलिट कमांडर था, नंबर दो पर आता था। और इससे मार गिराना बहुत ही मुश्किल काम था, क्योंकि एक तो ईरान में छुपा बैठा था, दूसरी बात ईरानी जो सेना के एजेंट हैं, जवान हैं, वो हर समय उसे घेरे रखते थे। लेकिन इजरायली मोसाद के एजेंटों ने इस व्यक्ति को 9 तारीख को ही, 9 अगस्त को, उसी दिन जिस दिन 22 साल की बरसी होने वाली थी पूरी, जब इन्होंने हमला किया था अमेरिकी दूतावासों पर, ठीक 22 साल बाद उसी दिन इस व्यक्ति को खुलेआम सड़कों पर मारा है। और जो ईरानी एजेंट थे वो कुछ नहीं कर पाए। और सबसे खास बात रही कि दो महीने इस बात को छुपाए रखा गया। और अब आखिरकार न्यूयॉर्क टाइम्स ने, इसके अलावा दूसरे तमाम मीडिया संस्थानों ने इसे छापा है। आप स्क्रीन पर देख भी सकते हैं आर्टिकल। और आपको बता दूं कि 9 अगस्त को जिस दिन इसे मारा था, उसी दिन ईरानी मीडिया ने भी इसकी खबर दिखाई थी, लेकिन किसी और नाम से कि इस व्यक्ति की सड़कों पर हत्या कर दी गई है। और साथ ही आपको बता दूं कि इजरायली एजेंटों ने एक और लड़की को मारा है। दरअसल ओसामा बिन लादेन का जो लड़का था, बेटा था, उसका नाम था हमजा, जिसे अमेरिका ने मार गिराया था। उसकी जो पत्नी थी वो भी एक तरीके से अलकायदा से जुड़ी हुई थी, तो उसे भी इस कार्रवाई में मारकर गिराया गया है। और ये बहुत बड़ी कामयाबी बताई जा रही है। आपको बता दूं कि अमेरिकी सरकार ने इस अबू मस, अबू मोहम्मद अल मसरी पर करीबन एक करोड़ डॉलर का इनाम रखा हुआ था, यानी करीबन 77 से 78 करोड़ रुपए का इनाम इस पर रखा हुआ था। बहुत ही मोस्ट वांटेड लिस्ट में आता था तो इसलिए इसे मार गिराना अमेरिका के लिए बड़ी उपलब्धि है और अमेरिका का बदला भी पूरा हो गया है, लेकिन इसे पूरा किया है इसराइल की खुफिया एजेंसी मोसाद ने। बताया जा रहा है कि काफ़ी लंबे समय से मोसाद इसके लिए हंटिंग कर रही थी, आखिरकार इसे मारकर गिराया गया है। और इसको लेकर ही मैं कल एक और डिटेल वीडियो लेकर आने वाला हूं कि क्या हुआ था और फिर बाईस साल तक कैसे इसे हंट किया गया और कैसे मारकर गिराया गया। कल डिटेल वीडियो भी आएगी और इसको लेकर जैसे ही मुझे कुछ और अपडेट भी मिलता है तो मैं तुरंत आपको वीडियो बनाकर सूचित कर दूंगा। फिलहाल अमेरिका, इसराइल तो खैर बताता ही नहीं कभी भी, और ना ही ईरान की तरफ से कोई ऑफिशियल यहाँ पर जानकारी नहीं दी गई है। लेकिन मैं आपसे आखिर में एक सवाल पूछता हूँ, क्या भारत को भी ऐसे ही जो अपने दुश्मन है, खास करके हाफिज सईद जैसे लोग, इन्हें ऐसे ही कमांडो कार्रवाई में मारकर नहीं गिराया जाना चाहिए? इन्हें क्या ऐसे ही आज़ाद घूमने देना चाहिए, या फिर हमें भी इसराइल और अमेरिका वाली रणनीति अब अपना लेनी चाहिए? कमेंट करके जरूर बताएगा। साथ ही इस वीडियो को शेयर कीजिएगा ज़्यादा से ज़्यादा लोग साथ, और चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल मत भूलना ऐसी बहुत सारी defence, foreign policy, finance related video के लिए। Thank you for watching video.